नचाहू मान दुनिया में, नचाहू स्वर्ग को जाना, मुझे वर्दे यही माता रहू भारत पे दिवाना करू में कौम की सेवा पड़े चाहे करूरों दुख, अगर फिर जन लूँ आकर तो भारत में ही हो आना ये बस एक कविता नहीं, ये होसला है, ये पंक्तिया नहीं, ये जलजला है, वो जलजला जिसने अंग्रेजी हुकूमत के पाउं तले जमीन खिसका दी थी ये किस्सा है, अमर शहीद पंडित राम पिसाद बिस्मिल और अश्वाक उल्ला खान वारसी का वक्त आने पर बता देंगे तुझे ऐ आसमान, हम अभी से क्या बताएं, क्या हमारे दिल में है खेंच कर लाई है सब को कतल होने की उमीद, आशिकों का आज जमगट कूचाए का दिल में है सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है पैल ये हत्यार दुश्मन ताक में बैठा उधर, और हम तयार हैं सीना लिए अपना इधर खून से खेलेंगे होली, गर्वतन मुश्किल में है, सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है पंडित राम प्रिसाद बिस्मिल और वो मुसल्मानों के शुद्धी करण कारेक्रमों में जुट गए पर नियती ने उनके लिए कोई और ही रास्ता तै कर रखा था यूं तो उनका अपना जीवन आराम से चल रहा था पर देश के हालात उन्हें परेशान करने लगे मेनपुरी शड्यंत्र नाम से मशूर हुई उनकी एक कारवाई में पुलिस कुछ ऐसे पीछे पड़ी कि उन्हें एक साल के लिए अंडरग्राउंड गुना पड़ा इस दोरान राम अज्यात और बिस्मिल के नाम से उन्होंने कई कविताएं और किताबे लिखी इन्ही दिनों उनसे मिलने एक दफा अश्वाक उल्ला खान वार्सी आए परमाई सलाम अलेकूं मैं अश्वाक जी मैं रियासत उल्ला खान का छोटा भाई आपके साथ मिडिल में पड़ते थे ना हाँ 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 याद है मुझा आओ बेठो कहो कैसे आना हुआ जी मैं पूरी शडियंतर के वारे में जानना चाहता था पर देखो मैं तो केवल कविताय लिखता हूं लगता है सरकार को कोई गलत फेमी हो गई है शायद कुछ लोगों ने घलत जानकारी दे दियो गी जी मुझे आपकी कविताय बेहत पसंद है लेकिन लेकिन मैं मैं वतन के दिल से कुछ करना चाहता हूं सरूर करो यह तो अच्छी बात है और हाँ मैं शायरी भी लिखता हूं अगर आप थोड़ा वक्त दे तो मैं आपको सुनाना चाहूंगा हाँ हाँ क्यों नहीं लित्यान इत्मी नान से बेटेंगे बहुत बहुत शुक्रिया अल्ला हाफिस बिस्मिल ने अश्वाक से बातें तो कर ली लेकिन अश्वाक उनकी जुबां की बेरुखी में दिल का बंध दर्वाजा भाप चुके थे ये वो दौर था जब हिंदूओं और मुसल्मानों के बीच भारी अविश्वास था पुलिस में भरती कराकर या मुख्मिर बनाकर बिटिश सरकार मुसल्मानों को साथ मिलाना चाहती थी और इसी क्रम में हिंदूओं मुसल्मानों में डरार डालकर करांती का गला घोंटना चाहती थी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल का उर्दू ग्यान एक ओर था लेकिन क्रांती के पत पर किसी मुसल्मान का साथ उन्हें मन्जूर नहीं था अश्वाग को एहसास था कि उन्होंने जो ठाना है वो इतनी आसानी से हासल नहीं कर पाएंगे वो भी अपनी कोशिशों में लगे रहे और आखिरकार एक कटर आर्य समाजी को एक मुसल्मान से दोस्ती करने पर मजबूर होना ही पड़ा दोनों शाजांपुर पर रहने वाले थे बड़ी चूटी जगह थी अलनक शुरू शुरू में दूरी थी मजब के वज़े से बाद में दोनों का इरादा नेक था मकसद साफ था वो चाते थे कि देश को आजाद करें और वो चाते थे अपनी कुर्बानी थे इस जोड़ी के साथ करांथी को एक नई ताकत मिल रही थी अश्वाक और बिस्मिल आजादी के युवा आवाज बन रहे थे महात्मा गांधी पूर्ण स्वराज के प्रस्ताव के खिलाफ थे लेकिन युवाओं के आक्रोश के आगे उन्हें हार माननी पड़ी असहयोग आंदूलन में हालंकि युवाओं ने गांधी जी का बढ़ चड़ कर साथ दिया लेकिन चौरा-चौरी कांड के बाद अजानक इसे खत्म करने के फैसले ने कॉंग्रेस को नरम दल और गरम दल में दो फाड़ कर दिया जेल जाए और राम साथ बिस्विल लोगबा तिलिक से प्रफावित थे करांदकारी नोजवानों का ये कहना था कि नरम दल से मानने वाले लोग नहीं है हमारा मुल्क की आसानी से नहीं छोड़ेंगे हमें घुलाम रखेंगे इसलिए मैं समझता हूँ कि गरम दल की बहुत बड़ी भूमी का इस देश में है क्योंकि वो अपनी जान हतेली पे रखेर देश की आजादी को चाहते थे नरम दल की ओर गए पढ़े लिखे रईस गरम दल की अगवाई पंडित राम प्रसाद बिस्मिल ने की क्रांतिकारी आंदोलन से जुड़ने कई युवा घर से निकलाते लेकिन धन की कमी ऐसी थी कि कई कई महीने इन्हें दिन में बस एक वक्त खाने को चना ही नसीब होता था अपना हुजर तो खेर पेट काट काट कर कर लेते लेकिन क्रांती का पेट कैसे भरते एक दफार रामप्रसाद बिस्मिल ट्रेन से सफर कर रहे थे ट्रेन में उन्होंने एक संदूप देखा जानकारी हासिल करने पर उन्हें पता चला कि इसमें सरकारी खजाना है उन्होंने फॉरण ही योजना तयार कर लिए फिल अखनव जब ट्रेन उतरी रुकी तो बखसा उतारा गया बखसा उतार कर गया इस्टोसन पर तहिनों देखा कि बखसे में ताला नहीं बंद है कि अवल कुंडी बंद ताला नीचिस लगाया हुआ है टांगा हुआ हुआ है और हर थाईली आती हर इस्टोसन का उसी मेर प्रप डाल दिया जाता है इनका इसको बहुत आसान इस पाईसे को लिया जा सकता है चीना जा सकता है हम ट्रेन लूत है ट्रेन पुरी कपुरी ट्रेन नहीं एंजन के पीछे वाले डिपे में एक संदूक होता है उसमें एक बड़ा सा ताला होता है उस ताले में होती है सरकारी पूची पर ऐसा कैसे करेंगे ट्रेने में तो कड़ी सुरक्षा होती है दरसल अंग्रेजों को यह उमीद ही नहीं है कि कोई ऐसी हिमाकत भी कर सकता है इसलिए उसके इर्द गिर्द सिर्फ एक ड्राइवर होता है तो फिर सभी करांकरीओं को ख़बर विजवा दें नाए उसके ज़रूरत नहीं पड़ेगी आठ्च डाउन पैसेंजर साहरानपूर से चलते हैं लगनों पहुँचने तक अवश्च दस हजार तक की आंदनी तो हो ही जाते है बड़ी बेचन ही हो रही है अब कुछ एक्षन चाहिए आप बताई करना क्या है बस ये एक ऐसी योजना थी जिसके सफल होने की गुणजाईश कम थी हर एक क्रांतिकारी को मालूम था कि वो जान हथेली पर लेकर जा रहा है लखनाउ स्टेशन से ठीक पहले काकोरी की ओर बढ़ते हुए दूसरे दर्जे के कमपार्टमेंट में चेन खीच दी गई चंद सेकेंड की सटने के बाद वीराने में गाड़ी रुप गई सभी क्रांतिकारी उतर कर गाड़ के डिबे के पास पहुँच गई मुसाफिरों से कह दिया कि सब गाड़ी में चड़ जाओ और गाड़ी के गाड़ को जमीन पर लेट जाने को कहा तो सबसे सरल था कि भारतियों का पैसा जो अंग्रेज लूट के ले जा रहे थे उसको ट्रेन से लूटें यह हमारा अपनी संपत्ति थी भारती संपत्ति थी जिसको लोग ने कबजाया ट्रेल रोक कर ट्रेल लूट कर लेगे लूट नहीं थे सही बाले में यह अपना पैसा अपने क्रान तेक लिए वापस ला रहे थी लोहे की संदूक उतार कर पहले चेनियों से काटने की कोशिश हुए थी पर चेनियों से काम न बना तब चंद्रशेखर आजाद ने कुलहाडी चला कर उसे तोड़ दिया उस गाड़ी में 14 लोग ऐसे थे जिनके पास बंदूकें या राइफलें थी दो अंग्रेज सशस्त्र फौजी जवान थे पर सब शान्त है सबने सोचा कम से कम 30-40 आदमी तो होंगे किवल दस युवकों ने इतना बड़ा आतंक फैला दिया ये कोई सोच बे नहीं सकता था क्योंकि मुसाफिरों से भी कह दिया गया कि बस सरकार का माल नूटेंगे तो मुसाफिर भी शान्ती पूर्वग बैठे रहे इस घटना से नवयुवकों का उत्साह आस्मान पर पहुँच गया जितना करजा था निप्टा दिया गया अस्तुरों की खरीद के लिए लगभग एक हजार रुपए भेज दिये गए लेकिन आस्तीन में साप छिपा हुआ था ऐसा गहरा मुह मारा कि चारू खाने चित कर दिया 26 सितंबर 1925 की रात में बिस्मिल के साथ पूरे हिंदुस्तान से 40 से भी अधिक लोगों को गिरफतार कर लिया गया अश्वाक शुरुआत में नहीं पकड़े गए लेकिन 11 महीने बाद उनकी भी मुख्बिरी एक दोस्त ने कर दी पर उन्हें बिस्मिल से अलग जेल में रखा गया 22 अगस्त 1927 को फैसला सुनाया गया राम प्रिसाद बिस्मिल, राजेंद्र नाथ लाहिडी, अश्वाक उल्ला खान और ठाकुर रोशन सिंग को फासी का हुक्म दिया गया इतनी कोशिशें और इतने लंबे मुकदमे के बाद भी इस बेतु के फैसले से समूचे देश में संसनी थी फासी की तिथी 19 दिसंबर 1927 मुकर्रण कर दी गई आज 16 दिसंबर है, तीन दिन बाद सुबह 6 वजे इस शरीर को फासी पर लटका दिया जाएगा अपने लिए ये मेरा त्रण निश्चा है कि मैं शीख ही फिर भारत में चन्न लूँगा जब तक मेरा भारत पूरी तरह से सुतंत्र न हो जाए, परमपिता परमात्मा से मेरी यही पर्थना होगी, कि वो मुझे इसी देश में चन्न लूँगा उदर फैजाबाद जेल में अश्वाक भी अपने आखरी वक्त का इंतिजार कर रहे थे उनकी फासी की तारीख भी उननीस दिसंबर ही थी, बिस्मिल से दूर अपने आखरी वक्त में वो अपने दोस्त और अपने वतन को याद कर रहे थे जाऊंगा खाली हाथ मगर, ये दर्थ साथ ही जाएगा जाने किस दिन ये हिंदुस्तान आजाद वतन कहलाएगा बिस्मिल हिंदु है, कहते हैं फिर आउंगा फिर आउंगा फिर आकर कि आभारत महा तुझको आजाद कराऊगा जी करता है मैं भी कहता हूँ और मजभ से बन जाता हूँ मैं मुसल्मान हूँ उनर जन्ब की बात नहीं कर पाता हूँ हाँ, अगर खुदा कहीं मिल गया मुझको तो अपनी जोली फैला दूँगा और जन्नत के बद्दे उससे उनर जन्म ही मागूँगा उनर जन्म ही मागूँगा सुबए 6 बचकर 30 मिनिट पर गोरखपुर और फैजाबाद की जेलों में चार परमवीर अपनी मौत की ओर सर उठा कर बढ़ चले बिस्मिल के बलिदान की खबर सुनकर बहुत बड़ी तादाद में जन्ता जेल के दर्वाजे पर इकठा हो गई करीब देर लाख लोगों ने जुनूस निकाला बिस्मिल के पार्थिव शरीर को पूरे शहर में घुमाते हुए राप्ती नदी के किनारे राजगाट पर उनका अंतिम संसकार कर दिया गया शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पे मरने वालों का यही बाकी निशा होगा इलाही वो भी दिन होगा जब अपना राज्य देखेंगे जब अपनी ही जमी होगी और अपना आसमा होगा बिस्मिल के ये पंक्तियां उमीद भी थी पूर्वाभास भी बिस्मिल, अश्वाकुला, रोशन ठाकुर और राजेंदरनाथ लाहिडी की शहादत ने देश के दिल को दहलाया नहीं था बलकि सबकी रूह को जगा दिया था मुझा भी